नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे जो प्राइवेटाइजेशन है ट्रेन का, जो मतलब जो ट्रेन हमारा प्राइवेट किया जा रहा है उसके बारे में जो बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं, क्योंकि हमने यहाँ पर देख सकते हैं I R C T C के क्वार्टर फोर के result आने वाले हैं जिस पर वीडियो बनाए, बहुत सारे कमेंट आए, अब तो प्राइवेट होने जा रहा है, ये शेयर तो छः सौ रुपया भी आ सकता है। तो दोस्तों बता दें कि छः सौ रुपया एक कभी भी नहीं आ सकता है प्राइवेट होने के कारण। अगर इसका result जो है बहुत ही ख़राब आता है क्वार्टर फोर का, फिर क्वार्टर वन का, तो आप जानते हैं बहुत ही ख़राब आने वाला है, क्योंकि रेलवे पूरी तरह से ऑपरेशन में नहीं था और आगे भी ऑपरेशन में जुलाई तक नहीं रहने वाला है। तो ऐसे में result काफ़ी ख़राब आता है दो दो क्वार्टर का, तो इस पे इफेक्ट पड़ सकता है, लेकिन प्राइवेट के कारण कोई इफेक्ट पड़ने वाला नहीं है I R C T C के ऊपर। वो कैसे, तो उसी को इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे, मतलब उस वीडियो में जानेंगे कि कैसे प्राइवेट होने से I R C T C पर बिजनेस पे कोई प्रभाव नहीं पड़ने वाला है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखते हैं प्राइवेट रेलवे में इंक्रीज करेगा टेक्नोलॉजी को, जो ट्रेन है वो ज़्यादा टेक्नोलॉजी के साथ आएगा, मतलब एडवांस होगा रेलवे। और यहाँ पर जो मात्र एक सौ इक्यावन ट्रेन दिया जाएगा एक सौ नौ रूट पर, एक सौ नौ मतलब एक सौ नौ रूट में एक सौ इक्यावन ट्रेन प्राइवेट वालों को चलाने दिया जाएगा, जिसमें अडानी ग्रुप, टाटा ग्रुप और अंबानी ग्रुप, मतलब टाटा, अंबानी और अडानी ये चलाएंगे अब प्राइवेट ट्रेन, जिसमें से एक सौ इक्यावन ट्रेन चलाया जाएगा और एक सौ इक्यावन ट्रेन दिया जाएगा। और एक सौ इक्यावन ट्रेन के लिए बहुत सारे प्रोसीजर होंगे, जिसके तहत जो उसको ऑक्यूपाई करेगा वो ट्रेन उस रूट पर चला सकता है, चाहे वो अंबानी हो, चाहे अडानी हो, चाहे टाटा हो। तो जो उसको मतलब प्रोसेस के तहत उसे एक्वायर करेगा उस रूट को और उस ट्रेन को वो चलाएगा। तो इसमें आपको बता दें मात्र पाँच परसेंट जो है प्राइवेटाइजेशन होगा, मतलब हंड्रेड ट्रेन है तो उसमें से पाँच ट्रेन, तो कुल अट्ठाईस सौ ट्रेन है उसमें से एक सौ इक्यावन ट्रेन, तो कुल अट्ठाईस सौ ट्रेन है जिसमें एक सौ इक्यावन ट्रेन। और जो गवर्नमेंट का ट्रेन है उसमें किसी का जॉब नहीं जाने वाला, जो प्राइवेट ट्रेन है उसमें प्राइवेट में जॉब क्रिएट होगा। उसके बाद जो पचानवे परसेंट है वो तो गवर्नमेंट ही चलाएगी, पाँच परसेंट प्राइवेट ट्रेन रहेगी जिसमें एक सौ इक्यावन ट्रेन चलाई जाएगी। तो ये था इम्पोर्टेंट अपडेट। तो इसमें से एक सौ नौ रूट होगा, एक सौ इक्यावन ट्रेन होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक सौ अट्ठाईस सौ मेल और एक्सप्रेस ट्रेन है गवर्नमेंट के पास जो चल रही अभी, तो उसका पाँच परसेंट अब प्राइवेट हाथों में दे दी जाएगी। और बहुत सारे अपडेट है यहाँ पर देखते हैं। बाय दो हज़ार तीस जो तीस है वहाँ तक में तेरह बिलियन पैसेंजर हो जाएगा हमारे पास। दो हज़ार तीस तक में हमारे पास कितना होगा, तेरह बिलियन पैसेंजर। इसीलिए जो एक सौ इक्यावन ट्रेन है वो प्राइवेट के हाथों में दे दिए गए हैं, प्राइवेट लोग चलाएंगे, जिसमें अंबानी, अडानी और टाटा।
उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं कि जो प्राइवेट ट्रेन चलेगी उससे तीन हज़ार करोड़ का रेवेन्यू जनरेट होगा गवर्नमेंट को। साथ ही साथ जो ग्रॉस रेवेन्यू डिटरमाइंड होगा उसमें भी भागीदार होगा गवर्नमेंट, और सारे रेवेन्यू मिला करके तीन हज़ार करोड़ का जो रेवेन्यू है वो गवर्नमेंट को इससे जनरेट होगा। देख सकते हैं तीस हज़ार करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया जाएगा इस प्रोजेक्ट पर, जिसके कारण जो सारे इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप किए जाएंगे नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में सोशली और इकोनॉमिकली। तो इन सारे बातों को आपको जानना चाहिए कि पाँच परसेंट जो प्राइवेटाइजेशन होगा उससे खास इफेक्ट नहीं पड़ेगा I R C T C के ऊपर, थोड़ा सा इफेक्ट पड़ेगा वन परसेंट तो लॉन्ग टर्म में, क्योंकि अभी जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप होगा उसके बाद ये फिर प्राइवेट ट्रेन चलेगी तो तब तक में बहुत टाइम लगेगा, और उसके बाद पाँच परसेंट से कुछ खास फर्क I R C T C पर नहीं पड़ने वाला है। अगर दो परसेंट रेवेन्यू फर्क पड़ता भी उससे कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि प्राइवेट में जो होगा अलग कंपनी होगा उसका प्राइवेट वालों का, और जो गवर्नमेंट है उसमें I R C T C की मोनोपोली वाली बिजनेस है। तो उम्मीद करते हैं कि आप सारे कंसेप्ट को सीख गए होंगे कि I R C T C में अभी कोई चेंज नहीं होने वाला है, उसके बिजनेस में उसका मोनोपोली बना रहेगा। तो वीडियो अगर पसंद आए हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल पर पहली बार हैं तो सब्सक्राइब करके बगल के बेल आइकन को दबा लीजिएगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।